ऑलराइट गाइस, बात करते हैं bootstrap के अंदर pagination के बारे में। pagination क्या होता है इसको डीपली एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यार काफ़ी वेबसाइट्स आपने देखे होंगे जो आपको नीचे मिल, आ, मिलता है, मतलब वन पे क्लिक करोगे तो ये सिंपली वन पेज है, सेकंड पे क्लिक करोगे तो आप सेकंड पेज पे रीडायरेक्ट हो सकते हो। इस टाइप से आपको कुछ फंक्शनलिटी मिलती है और काफ़ी वेबसाइट्स के अंदर आपने देखा, देखा भी होगा ये चीज़। वही सिंपली आपका होता है pagination, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग पढ़ लेना है, सिंपली मैंने ऑलरेडी इसको रीड किया हुआ तो मैं ज़्यादा इसमें डीपली जाऊँगा नहीं। और मैं करूँगा क्या, आपको डायरेक्टली इसका कोड लिख के बता दूँ। कुछ इस टाइप का pagination होता है, प्रीवियस वन टू थ्री और नेक्स्ट पे आप क्लिक कर सकते हो तो नेक्स्ट पे चले जाओगे, ठीक है। तो इस टाइप का अगर आपको pagination क्रिएट करना है ना तो आप सिंपली bootstrap के अंदर कुछ ही कोड्स के अंदर आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हो और इसको सी एस एस लिखने को ज़रूरी नहीं है। तो मैंने विजुअल स्टूडियो कोड ओपन कर रहा है, कर लिया है। इसमें सिंपली मैंने pagination डॉट एच टी एम एल नाम से मैंने एक फाइल क्रिएट कर रखी है। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ इसको, ठीक है। और इसके अंदर मैंने सिंपल एक डिव लिया गया है और container है, मार्जिन टॉप से फाइव, पैडिंग फाइव, बॉर्डर सिंपली इतना ही है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, ओके। और मैं आपको सिंपली इसको सेव करके दिखाऊं यहाँ पे तो आप लोग नोटिस करना है इसके अंदर मुझे सिंपली कुछ इतना मिल रहा है, ठीक है। अभी हम करेंगे क्या, अभी सिंपली, अ, मैं एक काम करूँगा, एक अनऑर्डर लिस्ट क्रिएट करता हूँ जिसके अंदर मुझे सिंपली क्लास लिखनी है। अ, क्लास मुझे लिखनी पड़ेगी गाइज pagination है, ओके pagination, ओके। एक लिस्ट होगी, एक class list and item, okay, sorry page, page, page item, not list item, मुझे पेज डैश आइटम पास करना पड़ेगा इसके अंदर सिंपली, और इसके अंदर मुझे एंकर टैग को पास करना पड़ेगा, इसी के अंदर मुझे क्लास को पास करना पड़ेगा एंड मुझे पेज डैश लिंक को पास करना पड़ेगा, प्रे पे कॉल करना पड़ेगा, और ऐसे मैं इसमें मल्टी टाइम्स कॉपी इसको कर लेता हूँ, ठीक है। और इसको मैं सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे मैं सिंपली वन कर देता हूँ, यहाँ पे मैं सिंपली टू कर देता हूँ और यहाँ पे मैं सिंपली थ्री कर देता हूँ। बस आपका pagination बन के रेडी है इतने से कोड में। अब ये तो मैंने आपको लिख के बताया, आप इसको कॉपी करके भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे नोटिस कर सकते हो कुछ डैमेज हो चुकी हैं चीज़ें, और वो डैमेज होने का रीज़न क्या है, मैंने पेज आइटम कर दिया, पेज लिंक कर दिया, मैंने शायद pagination की स्पेलिंग या फिर मैंने कुछ तो इसके अंदर गड़बड़ी किया, देखना पड़ेगा गाइस क्या इसमें हुआ है। ओके सिंपली पेज लिंक है और ओके पेज लिंक है, और हमने पेज लिंक की वहाँ पे डिफाइन किया है, इसके अंदर एंकर टैग के अंदर डिफाइन करके मैंने इसमें ये क्लास भी प्रॉपरली डिफाइन की है और इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है। अभी कॉपी करते हैं अगेन और इसको मैं आपको दिखाता हूँ इसमें आके सिंपली, ठीक है।
और मैं यहाँ पे सिंपली इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और अभी भी गाइस कुछ सॉर्ट आउट मुझे नहीं लगता कुछ हुआ है। ओके, तो एक काम करते हैं। सो गाइज मेरा यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन ऑन नहीं था और मैंने जैसे मेरा इंटरनेट कनेक्शन अभी ऑन किया तो इसको सेव करते हैं अभी और इसको हम सिंपली रिफ्रेश करते हैं और ओके, तो आप लोग नोटिस कर सकते हो प्ले one two three and simply next सारी चीज़ें यहाँ पे pagination के अंदर आ चुकी है। आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आइकन्स के साथ साथ आपको सिंपली करना है तो आप लिखो सिंपली ए और ये कोड आपको इम्प्लीमेंट करना है। सिंपली ये कोड आपको इम्प्लीमेंट करना है, कॉपी करना है इसको और बस आपको यहाँ पे इसको चिपका देना जस्ट लाइक that. जो भी आपका ये जो नेक्स्ट वाला button है ना हमने किया था, इस पे हम सिंपली इसको पेस्ट कर देंगे। ओके, और मैं यहाँ पे सिंपल चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो ये मेरे पास यहाँ पे आ चुका है। अगर मुझे बैक का चाहिए तो यहाँ पे बैक का भी इन्होंने दे रखा है। सिंपली आप ये वाला यूज़ करो तो आप यहाँ पे ये वाला यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ओके, तो इसमें मैं प्रीवियस के अंदर जाके सिंपली इसको पेस्ट कर लूँगा, सेव करूँगा, प्रोग्राम को रन करूँगा और ये कम्प्लीटली सेट हो चुका है। ओके, तो ये सिंपल आपका एक pagination होता है और इसको मैंने बता दिया सिंपली। इसमें काफ़ी और चीज़ें होती है, अगर डिसेबल्ड करना हो तो आप सिंपल डिसेबल्ड क्लास लिखते हैं, जिसको भी आपको डिसेबल्ड करना हो इसके अंदर उसको आप डिसेबल्ड के अंदर लिख दीजिएगा। साइजिंग सेट करनी हो तो आप सिंपली वही चीज़ है, आप यहाँ पे एल जी यूज़ करेंगे, एस एम यूज़ करेंगे, एम डी यूज़ करेंगे, वो सिंपली साइज़ का हो गया, ये एस एम का है। अलाइनमेंट सेंड करना है किस के अंदर आना चाहिए, सिंपली आप जस्टिफाई कंटेंट सेंटर यूज़ करेंगे। और मैं आपको लिख के बता ही देता हूँ, एक काम करता हूँ मैं इसको थोड़ा कम जूम कर लेता हूँ, ठीक है। हंड्रेड पे मैंने किया और इसके अंदर मैं सिंपली इसको पेस्ट करता हूँ जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, तो ये प्रॉपरली आपको सेंटर के अंदर मिलेगा। ओके, ठीक है। और, और इसमें सिंपल काफ़ी इतना ही है बस, ये सिंपल आपका एक pagination है। और होप कि आपको वीडियो क्लियर हो गया होगा, सारे कंसेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। और बस यही था pagination. कल बात करेंगे पॉपओवर्स के बारे में, और तब तक के लिए गाइज आप इसको और भी इस पर प्रैक्टिस कीजिए, सारे आर्टिकल्स को आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। सो बस गाइज आज इस वीडियो इतना ही। Thank you guys so much, take care, bye bye.